Hey foodie friends, welcome back to my channel FoodieNahid. मैं हूं नाहिद और आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं mango cake की रेसिपी। और इस mango cake को डिज़ाइन भी आज हम करेंगे मैंगो शेप में ही, और इसमें हम फ्रेश mango का यूज़ करेंगे और इस पर हम यूज़ करेंगे mango glaze, वो भी घर में तैयार किया हुआ। तो आज की ये mango cake की रेसिपी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि इसमें कैसे मैंगो शेप को कट दिया जाता है वो तो सीखेंगे ही, साथ साथ हम सीखेंगे होम मेड mango glaze भी बनाना। तो कहीं मत जाइए, पूरी रेसिपी शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। कोई भी चीज़ स्किप करने से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें छूट जाती हैं, तो बिना स्किप किए इसे आप पूरा देखें। तो चलिए अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। mango cake बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ Eggless Sponge Cake. इस Eggless Sponge Cake की रेसिपी मेरे चैनल पर ऑलरेडी है। मैं इस स्पंज केक की रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आपको अगर देखना होगा तो आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं। तो आइए अब इसे कट करते हैं मैंगो शेप में। इसके लिए सबसे पहले एक प्लेन पेपर में आपको mango ड्रॉ करना है और उसकी कटिंग निकाल लेनी है। और अब इसे केक के ऊपर रखेंगे और उसके बाद हम साइड से केक के ऊपर रख करके साइड साइड से नाइफ से, चाकू के हेल्प से इसे कट करके निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस पेपर को रख करके मैंगो शेप में कट कर लिया है केक को, और अब इसके तीन लेयर मैंने इस तरीके से कट करके निकाल लिए हैं। लेयर में कैसे केक को काटा जाता है वो सारी चीज़ें मैंने अपने पहले केक की रेसिपी में ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर की हुई हैं। अगर आपको देखना है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी, आप वहाँ जाकर चेक कर लीजिएगा। क्योंकि आज हम मैंगो थीम केक बना रहे थे तो मैंने इसके स्पंज में one drop yellow food colour डाला है, यानी एक बूंद, इससे ज़्यादा आपको नहीं डालना है। तो इसका स्पंज बहुत अच्छा येलो कलर में आपको नजर आ रहा होगा। तो अब स्टार्ट करते हैं केक की आइसिंग। तो सबसे पहले स्पंज केक का एक लेयर रखना है हमें, उसके ऊपर हम व्हिप्ड क्रीम डालेंगे। और इस व्हिप्ड क्रीम को कैसे व्हिप किया जाता है वो सारी चीज़ें मैंने अपने पहले के केक की रेसिपी में ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर की हुई है। तो अगर आप लोगों को देखना होगा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो यहाँ पर फर्स्ट लेयर जो हमने रखा था, फर्स्ट स्पंज केक, उस पर अच्छे से हमें क्रीम को चारों तरफ एक बराबर में फैलाना है। तो यहाँ पर इवनली क्रीम को अच्छे से स्प्रेड करने के बाद अब इस पर जाएंगे फ्रेश mango के पीसेस। तो यहाँ पर मैंने पके हुए आम के छोटे-छोटे टुकड़े कट करके रख लिए हैं और इसको आपको अच्छे तरीके से क्रीम के ऊपर अरेंज करना है। आप चारों तरफ अच्छे से इन टुकड़ों को रखेंगे क्रीम के ऊपर, तो जब आप केक के पीसेस कट करेंगे तो हर पीस में, हर बाइट में ये mango के छोटे-छोटे टुकड़े भी जाएंगे, तो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे सारे mango पीसेस को मैंने अच्छे से अरेंज कर दिया है और अब इसके ऊपर हम दूसरा केक स्पंज रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरा स्पंज केक का लेयर रख दिया है। मैं यहाँ पर आज पानी से इसे सोक नहीं कर रही हूँ या मैंगो सिरप से सोक नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पर फ्रेश mango का यूज़ किया है। और ये जो केक मैंने आज तैयार किया है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट है, इसलिए मैं आज केक स्पंज को नहीं सोक कर रही हूँ। अगर आपका केक स्पंज ड्राई है तो आप बेशक उसे मैंगो सिरप या शुगर सिरप से पहले सोक कर लें, उसके बाद उसके ऊपर क्रीम अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर केक के सेकेंड लेयर में अच्छे से क्रीम अप्लाई करने के बाद मैं इसके ऊपर मैंगो पीसेस अच्छे से अरेंज कर दे रही हूँ। तो यहाँ पर आपको केक के जितने भी आपने कट किए हैं लेयर, उस पर बार-बार यही प्रोसेस अप्लाई करना है।
क्रीम के ऊपर mango पीसेस रखने के बाद स्पून से इस तरीके से प्रेस कर दीजिए हल्के हल्के हाथों से। इससे क्या होता है ना कि mango सेट हो जाते हैं क्रीम में और इधर उधर स्लिप नहीं करते हैं। और सबसे ऊपर टॉप में हम केक स्पंज का लेयर रखेंगे और इसे कवर कर देंगे अच्छे से क्रीम से। तो यहाँ पर चारों तरफ अच्छे से आपको व्हिप्ड क्रीम लगाना है और साइड में भी आपको पैलेट नाइफ से अच्छे से इसे बराबर करते जाना है। तो यहाँ पर चारों तरफ अच्छे से केक के ऊपर क्रीम अप्लाई करने के बाद अब हमें इसे mango लुक देना है, तो इसे घुमाते हुए स्मूथ करना है। तो कर्व में स्मूथ करने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक प्लास्टिक शीट। ये टुकड़ा आपके पास घर में बहुत ही ईजी से अवेलेबल होगा। आपके पास फाइल वगैरह में इस टाइप का शीट होगा प्लास्टिक का, उसे कट कर लीजिए और उसे हल्का सा फोल्ड करते हुए आप इसे घुमाते हुए कर्व शेप में स्मूथ करिए। आप देख सकते हैं बहुत ही आराम से यहाँ पर हमारा केक स्मूथ हो चुका है, आइसिंग इसकी बिल्कुल फिनिश हो चुकी है। तो अब इस केक को एक केक बोर्ड पर निकाल करके इसे एक घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे और तब तक हम तैयार कर लेते हैं अपना होममेड mango glaze. तो mango glaze बनाने के लिए हमें चाहिए हाफ बोल पके हुए आम के टुकड़े। इन्हें हम ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर mango प्योरी तैयार हो चुकी है और अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर हमें चाहिए वाइट कंपाउंड चॉकलेट। तो यहाँ पर मैं 30 ग्राम वाइट कंपाउंड चॉकलेट को अच्छे से चॉप करके साइड में अभी रख ले रही हूँ। mango glaze बनाने के लिए एक पॉट में एक कप पानी डालेंगे और अब इसमें जाएगा आधा कप चीनी। तो यहाँ पर मैंने चीनी भी डाल दिया है और अब इसमें जाएगा कॉर्नफ्लोर। तो यहाँ पर दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर आपको डालना है। तो दो टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर भी इसमें चला गया है। और अब एक विस्कर लेकर अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए जिससे इसमें कोई भी लम्ब वगैरह ना रहे। तो यहाँ पर अच्छे से मैंने इसे विस्क कर लिया है। अब इसमें कोई भी लम्ब वगैरह नहीं है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे जो हमने mango प्यूरी बनाकर तैयार की थी वो इसमें ऐड कर देंगे इसी टाइम। और mango पल्प को डालने के बाद भी अच्छे से इसे मिक्स करना है हमें। तो यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसे हम गैस स्टोव ऑन करके इस पॉट को उस पर रखेंगे और लगातार चलाते हुए हमें इसे पकाना है। यहाँ पर गैस का फ्लेम आपको मीडियम रखना है और मध्यम आंच पर ही आपको लगातार इसे चलाते हुए पकाना है। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज होने लगा, ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंट आपको नज़र आने लगेगी। तो बिल्कुल इस तरीके की जब कंसिस्टेंसी आ जाएगी तब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है और अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पर हमें एक बोल में एक चम्मच जिलेटिन लेना है। तो यहाँ पर वन टेबल स्पून जिलेटिन मैंने ले लिया है, ये वेज जिलेटिन है। और अब इसमें हम टू टेबल स्पून पानी डालेंगे। तो यहाँ पर टू टेबल स्पून पानी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और अब इसे पंद्रह सेकंड के लिए माइक्रोवेव में रख देंगे। और अब इसे बाहर निकाल के एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिए।
इसे अभी हम साइड में रख देते हैं और अब mango glaze में जो हमने वाइट चॉकलेट चॉप करके रखे थे वो मिक्स कर देना है अभी इसी टाइम में। तो इसे भी अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और अब इसमें मैं दो से तीन बूंद mango एसेंस और mango फ़ूड कलर ऐड कर दे रही हूँ और अभी इसे डालने के बाद भी अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और अब इसमें डाल देंगे जो हमने अभी जेलेटिन तैयार किया था वो इसी टाइम इसमें मिक्स कर देना है अच्छे से। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद एक दूसरे बाउल में हमें इन्हें छान लेना है। इस तरीके से छानने के बाद एक बिना लम्ब वाला हमें अच्छा mango glaze तैयार मिलेगा। तो इस तरीके से छानना बहुत ज़रूरी होता है, अगर कोई भी लम्ब वगैरह होता है वो अच्छे से छन कर निकल आता है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने इसे छान लिया है और हमारा mango glaze है तैयार। और अब फ्रिज से केक निकाल लेंगे बाहर और बाहर निकालने के बाद मैं यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर फूड कलर स्प्रे कर दे रही हूँ, ये ऑप्शनल है, पर इस तरीके से और थोड़ा सा फूड कलर जो पाउडर फूड कलर आते हैं ना उसे स्प्रे कर देने से एक अच्छा सा शेड आ जाता है mango का। तो अगर आपके पास है तो डालिए, वरना आप सीधे डायरेक्ट इस पर ग्लेज डाल सकते हैं। तो अब इस पर हमने जो अभी ग्लेज तैयार किया था वो डाल देंगे। तो मैं नीचे एक स्टील का प्लेट रख दी हूँ जिस पर जो भी एक्स्ट्रा ग्लेज होगा वो निकल आएगा। और जब ग्लेज सेट हो जाएगा तब हम इसे पोंछ लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ग्लेज अच्छे से सेट हो गया था, तो मैंने एक्स्ट्रा जितने भी ग्लेज थे उसे अच्छे से पोंछ कर हटा दिया है। और अब यहाँ पर मैंने आपको पिछले केक में फॉन्डेंट बनाना सिखाया था, तो मेरे पास चॉकलेट केक का छोटा सा टुकड़ा था, उसमें मैंने थोड़ा सा दूध मिक्स करके इस तरीके से होम मेड फॉन्डेंट तैयार कर लिया और इसे इस तरीके से टूथपिक में लगाकर यहाँ पर फिक्स कर देना है। अगर आपके पास चॉकलेट केक नहीं होगा तो चॉकलेट बिस्किट तो होगा ही घर पर, तो चॉकलेट बिस्किट में भी थोड़ा सा आप दूध हल्का सा मिला करके आप इस तरीके से घर पर होममेड फॉन्डेंट तैयार कर सकते हैं। और अब थोड़ी सी क्रीम में मैं green gel food colour mix करके यहाँ पर इसकी लीफ बना दे रही हूँ। तो इस तरीके से इस लीफ को बनाना बहुत ही इजी है। मैंने यहाँ पर सिंपल इस तरीके से लीफ बना दिया है और ये पत्ते बिल्कुल ओरिजिनल लगे, इसके लिए टूथपिक से मैं इस तरीके से डिज़ाइन कर दे रही हूँ। तो यहाँ पर टूथपिक का यूज़ करने के बाद आप इसे किसी कॉटन से या टिश्यू से लगातार पोंछते हुए इस पर डिज़ाइन बनाएं। इस तरीके से टूथपिक को आप बार-बार पोंछ कर डिज़ाइन बनाएंगे तो डिज़ाइन ख़राब नहीं होती है। तो ये देखिए कितना सिंपल और कितना इजी वे में मैंने आपको ये डिज़ाइन बता दिया है। तो इस tasty delicious mango shape cake को आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा और आपका केक कैसा बना मुझे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। mango का सीज़न है तो ये केक बनाना तो बनता है। तो ये लीजिए हमारा tasty delicious mango shape cake बनकर तैयार हो गया है। आप सबको आज के mango cake की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और आज की अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी कर दीजिएगा। आप सब ने मेरे वीडियो को देखा, उसे पसंद किया, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें।